ओम च्रे गणी शायना महाल जय भोलेनाज जैशिव शक्ती वल्कम बाक्टो वर चैनल आज हम एक वीगली डीडिंग करने जा रहे हैं को एक वेडियस साइन के लिए जिसमें हम देखें नहीं कि यह हाफता आप सब लोगों के लिए कैसा रहेगा यह जनरल रीडिंग है और अ नीचे description box में दिया हुआ है तो चले स्टार्ट करते है आज की रीडिंग और देख लेते हैं अक्वेडियस एनर्ची क्या रहने वाली है overall for anyone watching this video जाहे आप बच्चे बजूर्ग कोई भी है students anybody overall energy क्या रहने वाली है for all the Aquarius so Aquarius overall energy है man holding a coin so financially I think काफी अच्छा स्टेबल दिखाय दे रहा है यह hafta और I think social circle आपका अच्छा हो सकता है आपके से को मिल सकते हैं जो आपको guide कर सकता है आपको समझा सकता है आपको help out कर सकता है और in any way ठीक है financial advice कर सकता है मेभी कोई broker कोई dealer you know जो आपको help करे किसी चीज में मदद करे तो वैसी energy हमें दिखाय दे रही है आप लोगों के लिए Aquarius so good energy ठीक है it's about expansion masculine energy ठीक है वह वाली energy दिखाय दे रही है so अच्छा है और stepping forward getting into your power stepping forward और I think जादा fearful नहीं रहेंगे आप एक confidence आपके अंतर आता हुआ दिखाई दे रहा है और उससे फरक नहीं पड़ता आप male है female है लेकिन yes confidence चीजों को you know कि कैसे आगे बढ़ाना है decisions also decision कैसे लेने हैं चलिए love life की बात कर लेते हैं current situation क्या है I think it's about dilemma दो देख सकते हैं इधर उदर किसको choose करें किसको प्यार करूँ ऐसी वाल energy दिखाए दिए you are confused you are lost you don't know ठीक है आप confused है परशान है किसी चीज को लेके relationship wise यह ऐसी situation है ठीक है आपकी energy अगर हम देखें तो ऐसा लगता है it's about की चीज़े slow चल रही है आप कुछ कर नहीं रहे हैं कर नहीं पा रहे है situation में ठीक है तो चीज़े slow चल रही है हाँ यह जरूर है कि अपने temperament को कोशिच कर रहे हैं balance out करने को कोशिच कर रहे हैं अपने अपको अपनी marriage को अपने relationship को on the other hand आपके चो partner है I think of course one like two what we say that phrase जो मैं हमेशा बोलती हूं two is and three is a crowd I don't know तो वह एक phrase जो कि मैं भूल रही हूं तो वह हो सकता है yes of course हो सकता है कि third party situation है और आपको समझ नहीं आरा and this person is like क्यों क्योंकि आपका एक connection एक bond nostalgia यह person आपको भी मुझे ऐसे लगता है जोड नहीं पा रहे है यह मतलब relationship में कुछ और है यह influence हो सकते है other influence मतलब कहने का मतलब आप लोगों के बीच में कुछ और हो सकते है लोग ठीक है जिनकी वजह से यह problems आ रही है यह एक बात हो सकती है that kind of energy we are getting कुछ के लिए हो सकता अगर आप एक love relationship में है तो आपको choose करना पड़ेगा ठीक है और I think एक नया relationship हो सकता अगर आप एक love relationship में है तो हो सकता आप उनया relationship choose कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं बर जो लोग married है उनके लिए हो सकता अगर सकते हैं I think it's about it's a very slow connection Seven of Pentacles का मतलब होता है कि आपको patience रखनी पड़ेगी आपको time देना पड़ेगा तभी आप यह relationship change हो पाएगा ठीक हो पाएगा ठीक है because यहां पर मुझे लगता है कि बहुत like illusion है यह हो सकता है कि बहुत सारे इधर उदर ध्यान भटक रहा है तो वह actually temptations temptations अब किसके साइट से है कुछ कह नहीं सकते career wise I think lot of cards चलिए सारे आज हम लेंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि again it's about starting up a venture you are working really hard hard worker है आप मेहनत कर रहे हैं और जब आप काम करते हैं तो आप परवान ही करते हैं आप देखते नहीं है क्या है दिने की रात है तो एक balance आता हुआ नजर आ रहा है by December चीजें अच्छी हो सकते हैं कुछ start-up कर सकते हैं कोई मतलब जैसे कोई venture या कुछ भी या कोई business या कुछ नया start-up करने जा रहे हैं या सोच रहे हैं या job है तो ऐसी energy पर में दिखाय दे रही है क्यों partnership के cards भी आ रहे हैं celebration at workplace चीजें बदल सकती हैं तो all in all आप अपना काम करते जाहिए I think positive outcome of course मिलेगा और कुछ भी अगर आप start-up करेंगे तो successful रहेगा आपके लिए and moreover it's also about recognition praise कि आपको recognition मिल सकते हैं अपने काम में achieve कर सकते हैं you know so that kind of energy we are getting for all the experience तो क्या guidance है finances अच्छे दिखाई दे रहे हैं okay guidance यह है कि first of all you need to work on yourself यहां पर हमारे पस relationship sector को लेके ऐसा लग रहा है learning from your mistakes ठीक है past में कुछ भी हुआ कैसे भी हुआ so learning from that और उसमें से सीख कर आगे बढ़ना ठीक है अपने आपको change करना past की बातों को छोड़ देना जो हुआ सो हो गया ठीक है और आगे बढ़ना and career wise it's about victory success उतार चड़ आप चरता रहता है लेकिन main is about success हो सता है enjoy your success अगर आप कुछ अच्छी भी कर रहे हैं तो इसको enjoy भी कीजिए ठीक है वह बाली नवची दिखाए डेरी के लिए और बाकी रही बात you know relationship sector में again मैं आपको यह बूरूंगी it's about कि ऐसा लगता है कि mirror effect यह हो सता है कि शायद आप face to face कुछ नहीं किसी से deal कर रहे हैं और आपको you know clarification की जरूवत है और यह हो सता है कि आपको खुल के बाते करने की जरूवत है channeling your own energy ठीक है मतलब आपको I think it's a यहां पर एक बहुत deep message आपको दिखाई रहा है कि first you have to you know work on yourself आपको खुद को देखना है क्यों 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 कि कही बार ऐसा होता है कि जो चीजें हम दूसरों में सोच रहे होते हैं कहीं ऐसा तो नहीं है कि वह हमारा ही वह प्रती बिंब है क्या बोलते हैं उसको you know like mirror जिसे हम कहते है ऐसा तो नहीं है कि कहीं हम जो कर रहे है सामने वाला भी वैसा ही कर रहा है that kind of energy we are getting so this is what we are getting for all you people I hope आपको reading पसंद आई हो और हमें comment करके बताये कैसे लगी बिलती हो next time take care